इस वीडियो में हम लोग जानेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी के बारे में, जिसका नाम होता है Plank's Quantum theory. ये थ्योरी हमें क्या बताती है, आइए उस बारे में बात करते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से जो एनर्जी ट्रेवल करती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से जो एनर्जी ट्रेवल करती है वो किस फॉर्म में ट्रेवल करती है, किस फॉर्म में ट्रांसमिट होती है, प्रोपिगेट होती है, उस बारे में इस थ्योरी में एक्सप्लेन किया गया है। तो आइए देखते हैं इस थ्योरी को। ये जो पिक आपने देखी ये है डॉक्टर मैक्स प्लैंक, जिन्होंने थ्योरी बताई। आइए अब देखते हैं इस थ्योरी की बात क्या कहते हैं। डॉक्टर प्लैंक ने इस थ्योरी में बोला कि देखिए एनर्जी जो होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की, इसके प्रोपिगेट होने के दो तरीके होते हैं। या तो एनर्जी कॉन्टिन्यूस फॉर्म में प्रोपिगेट हो सकती है या एनर्जी डिस्क्रीट फॉर्म में प्रोपिगेट हो सकती है। उन्होंने क्या बोला? उन्होंने बोला कि एनर्जी जो होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की, वो डिस्क्रीट फॉर्म में प्रोपिगेट होती है, कॉन्टिन्यूस फॉर्म में नहीं। क्या इसका मतलब है, मैं आपको समझाता हूं। जैसे जो विजिबल लाइट जो हमारे हर तरफ आसपास है, वो विजिबल लाइट जो होती है वो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है। अब लेट अस से हम यहाँ पे खड़े हैं और वो एनर्जी हमारे पास आ रही है। अब एक पॉसिबिलिटी क्या है, वो एनर्जी लगातार हमें मिले जा रही है, लगातार हमारे को एनर्जी की सप्लाई हो रही है, उसको बोलेंगे कॉन्टिन्यूस एनर्जी सप्लाई। और एक पॉसिबिलिटी ये है कि एनर्जी के पैकेट्स हमारी तरफ आ रहे हैं, जैसे एक पैकेट हमें तब पहुंचा, फिर अगला पैकेट आया, फिर दूसरा पैकेट आया, ऐसे अलग-अलग पैकेट्स जो है एनर्जी के वो हमारे पास आ रहे हैं, यानी एनर्जी की यूनिट्स जो हैं वो हमारे पास आ रही हैं। तो एक्चुअल में ऐसा नहीं होता, एनर्जी लगातार सप्लाई होती है, पर लगातार सप्लाई जो होती है वो किस फॉर्म में होती है, एनर्जी की यूनिट्स की फॉर्म में होती है, एनर्जी के पैकेट्स की फॉर्म में होती है। डॉक्टर प्लैंक ने एनर्जी के उस एक पैकेट को क्वांटा नाम दिया, that is known as quanta. ऐसे बहुत सारे क्वांटा हमें रिसीव होंगे, यानी एनर्जी का एक पैकेट एक क्वांटा है, यानी हमको 1.5 क्वांटा जो है वो नहीं मिल सकता, 1.2 क्वांटा नहीं मिल सकता, हमको पैकेट्स ही मिलेंगे। ये नहीं होगा कि आधा पैकेट हमें मिला। अगर कॉन्टिन्यूस एनर्जी सप्लाई होती तो हमें 1 पैकेट, 1.2 पैकेट, यानी लगातार एनर्जी सप्लाई होती रहती, वो डिस्क्रीट यूनिट्स नहीं होती। तो इस थ्योरी के हिसाब से जो एनर्जी प्रोपिगेट होती है, एनर्जी जो हमें मिलती है वो मिलती है पैकेट्स के फॉर्म में, डिस्क्रीट एनर्जी की यूनिट्स की फॉर्म में। ऑब्वियसली ये सारा थ्योरी जो आई है ये ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे ही आई है।
वो जो पैकेट होता है उसको उन्होंने नाम दिया क्वांटा, और उसी क्वांटा को विजिबल लाइट के टर्म्स में बोला जाता है फोटोन, यानी फोटोन स्पेसिफिकली जो नॉर्मल लाइट होती है उसके टर्म्स में बोला जाता है। और quanta is a general term, photon is a specific term in case of visible light. अब अगली बात है energy of that packet, energy of photon. Photon की जो एनर्जी होती है, उस पैकेट में जो एनर्जी छुपी हुई होती है, वो एनर्जी किस चीज़ पे डिपेंड करती है? तो डॉक्टर प्लैंक ने पाया कि वो जो एनर्जी होती है वो उस वेव की फ्रीक्वेंसी पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। यानी वेव की जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, जितनी ज़्यादा वेवलेंथ पर सेकंड पास करेंगी, उतनी ज़्यादा उस पैकेट में एनर्जी होगी। अगर हम ये प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटा देते हैं तो एक कांस्टेंट यहाँ पे आ जाएगा, उस कांस्टेंट को h लिखा जाता है। ये जो h होता है it is known as Planck's constant. Obviously theory doctor Planck ने दिया है तो इस कांस्टेंट को भी प्लैंक्स कांस्टेंट बोलते हैं। ये जो न्यू है, ये जो फ्रीक्वेंसी है, जैसे कि आप जानते हैं, it is equal to c by lambda, where c is speed of light and lambda is the wavelength. अगर मैं इस फॉर्म को, ये जो वन है, इस न्यू को यहाँ पे सब्सटीट्यूट करता हूँ तो ऐसे केस में I will get h c by lambda. तो आपने जाना कि एक फोटोन का जो एनर्जी होता है it is equal to h c by lambda. अगर यहाँ पे एक फोटोन का एनर्जी लेवल ये है तो मान लीजिए हमारे पास एन पैकेट्स यानी एन फोटोन्स हैं, एन बोरी है हमारे पास अनाज की। अब यहाँ पे अनाज की बजाय क्या है, हमारे पास एनर्जी है। तो उन एन फोटोन्स की एनर्जी क्या होगी, n into h c by lambda. अब खुद ही सोचिए, पैकेट आधा तो हो नहीं सकता, पैकेट पूरा ही होगा, यानी फोटोन पाँच, दस, हजार, दस लाख इस तरह के फोटोन होंगे, उस बेसिस पे ये वैल्यू होगी। अब ये जो इक्वेशन है, आइए इस इक्वेशन को हम सिंप्लीफाई करते हैं। जैसे कि आपने देखा इक्वेशन होती है E is equal to H C by lambda. यहाँ पे जो h की वैल्यू होती है, प्लैंक्स कांस्टेंट की जो वैल्यू होती है, it is equal to six point six into ten की power minus thirty four joule second. ये आपको ध्यान रखना है, यूनिट्स भी आपको ध्यान रखनी है। अगर c की वैल्यू हम बात करें तो it is equal to three into ten की पावर एट मीटर पर सेकेंड। अगर मैं इन दोनों वैल्यूज को पुट करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, it is equal to six point six into ten की power minus thirty four into three multiply by ten की power eight, it is divide by lambda. अब मैं इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करता हूं तो अप्रॉक्सीमेटली जो वैल्यू आएगी it is equal to twenty approximately into ten की पावर माइनस थर्टी फोर और एट को जब मैं क्या करूंगा, सिंप्लीफाई करूंगा, it will be equal to minus twenty six divide by lambda.
अब मैं इस जीरो को अगर हटाना यहाँ से चाहता हूँ तो it will be equal to two into ten की power minus twenty five divide by lambda. यानी सीधा हम इस इक्वेशन का यूज़ कर सकते हैं अगर लैम्डा हमारे में हमको मीटर्स में दे रखा है। पर बहुत बार क्या होता है, लैम्डा एंगस्ट्रॉम में गिवन होता है, तो अगर एंगस्ट्रॉम में गिवन है तो उसी बेसिस पे हम उसको पुट करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं one angstrom is equal to ten की पावर माइनस टेन मीटर्स। कभी कभी नैनोमीटर भी गिवन होता है, एनएम भी गिवन होता है, it is equal to ten की पावर माइनस नाइन मीटर्स। एनर्जी की एक और यूनिट का यहाँ पे यूज होता है, that is electron volt. Electron volt का यूज कैसे करते हैं, आइए उस बात को देखते हैं। पहले तो इस यूनिट को समझते हैं। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होता है इसकी वैल्यू होती है 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल्स। अगर मैं ये जो इक्वेशन नंबर टू है इसको मैं कन्वर्ट करना चाहूँ इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो इसकी जो वैल्यू आती है it is equal to E is equal to one two four zero zero divide by lambda. लेकिन इसमें आप ध्यान रखिए ये एनर्जी जो है ये जूल्स की बजाय इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही आएगा और लैम्डा जो है it will be used, it will be put in case of angstrom. Angstrom के हिसाब से इसको पुट कीजिए। अगर मान लीजिए हम यहाँ पे एंगस्ट्रॉम की बजाय लैम्डा को नैनोमीटर में यूज करते हैं तो ऐसे केस में ये one two four zero electron volt हो जाएगा। ये इक्वेशन भी आपको याद रखनी है। तो मेनली फंडामेंटल इक्वेशन तो होती है E is equal to h nu. इसको कन्वर्ट किया हमने E is equal to h c by lambda से। एच और सी की वैल्यू कांस्टेंट होने की वजह से इसको सिंप्लीफाई किया, जो आया टू इंटू टेन की power minus twenty five divide by lambda. Lambda metres में होता है। इसको अगर हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करें तो इक्वेशन हमारी आती है E is equal to twelve thousand four hundred electron volt divide by lambda, जिसमें लैम्डा को हम एंगस्ट्रॉम में पुट करते हैं और अगर नैनोमीटर यूज करेंगे तो it will be twelve four zero. आइए अब इसी के बेसिस पे पहला क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन है calculate the ratio of energies of two sources which emit light of wavelength 3000 and 4000 angstrom, this is angstrom respectively. यानी दो सोर्सेज एनर्जी के हमारे पास हैं, एक सोर्स का वेवलेंथ 3000 है, एक सोर्स का वेवलेंथ 4000 है। हमको उनका एनर्जीज जो उनके फोटोन है एक्चुअली उन फोटोन्स की एनर्जीज का रेशियो निकालना है। जैसे कि आप जानते हैं एनर्जी जो होती है it is equal to h c by lambda. तो जो पहला सोर्स है मान लीजिए उसका एनर्जी ऑफ फोटोन है ई वन, तो वहाँ पे एच और सी तो सेम रहेगा, लैम्डा होगा lambda one. And in the case of second source that will be E two और वहाँ पे होगा h c by lambda two.
अब इसको इक्वेशन नंबर वन मानते हैं, इसको इक्वेशन नंबर टू मानते हैं। जैसा कि हम जानते हैं हमें रेशियो ऑफ एनर्जी निकालना है तो हमको क्या चाहिए, E one by E two. तो हम इन दोनों को वन और टू को डिवाइड करेंगे, जिनको हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ एच सी से एच सी कैंसिल हो जाएगा and it is will be equal to lambda two by lambda one. जैसे कि आप जानते हैं लैम्डा टू की वैल्यू है फोर थाउजेंड और लैम्डा वन की वैल्यू है थ्री थाउजेंड। इसको कैंसिल करेंगे तो it, it will be equal to four is to three. तो आपने देखा यहाँ पे रेशियो ऑफ एनर्जी जो आई it is equal to four is to three. इसका मतलब जहाँ पे वेवलेंथ कम थी वहाँ एनर्जी क्या थी, ज़्यादा थी, और जहाँ वेवलेंथ ज़्यादा थी वहाँ एनर्जी कम है। तो more the wavelength lower will be the energy, lower the wavelength more will be the energy. आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में you have to calculate wavelength of photon with energy is equal to 4.13 electron volt. इसमें आपको लैम्डा निकालना है उस फोटोन का जिसका एनर्जी आपको ऑलरेडी गिवन है। जैसा कि आप जानते हैं energy is equal to H C by lambda. अब आपको इसमें लैम्डा निकालना है। जो एनर्जी आपको गिवन है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गिवन है। जब एनर्जी आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गिवन होगी तो जो फॉर्मूला आपको यूज करना है it is equal to one two four zero zero divide by lambda. इसमें लैम्डा की जो वैल्यू आएगी वो किसमें आएगी, एंगस्ट्रॉम में आएगी। अब एनर्जी की वैल्यू जब मैं इसमें पुट करता हूं तो it is equal to four point one three equal to one two four zero zero divide by lambda. इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो लैम्डा की वैल्यू आएगी थ्री थाउजेंड। जैसा कि मैंने बताया इसको हम किसमें लिखेंगे, एंगस्ट्रॉम में। अब देखिए इस क्वेश्चन में there is a light source जिसका लैम्डा आपको दे रखा है, उसका लैम्डा है 2000 एंगस्ट्रॉम, वो एमिट कर रहा है ओवरऑल 0.5 जूल्स ऑफ एनर्जी। अब इतने जूल्स ऑफ एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए कितने फोटोन उसे एमिट करने पड़ेंगे ये आपको कैलकुलेट करना है। ये जो एनर्जी एमिट की, ऑब्वियसली ये एक फोटोन ने एमिट नहीं की, let us से एन फोटोन्स ने मिलके एनर्जी एमिट की। जैसे कि आप जानते हैं एन फोटोन्स की जो एनर्जी होती है it is equal to E is equal to N H C by lambda. इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूं, एच सी की वैल्यू आएगी टू इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फाइव, क्योंकि हम यहाँ पे एनर्जी जूल्स में गिवन है। अगर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गिवन होती तो सीधा हम one two four zero zero का यूज करते, डिवाइड बाय लैम्डा। लैम्डा की वैल्यू भी आपको यहाँ पे पता है, लैम्डा की वैल्यू यहाँ पे है 2000 एंगस्ट्रॉम, यानी 2000 इंटू टेन की पावर माइनस टेन। यूनिट्स का आपको हमेशा ध्यान रखना है। It is equal to energy, energy की वैल्यू कितनी है 0.5। इसको आप सिंप्लीफाई करें और एन की वैल्यू को पहले अपने आप निकालें, पॉज करें वीडियो को और फिर चेक करें। इसमें एन की फाइनल वैल्यू आपकी आनी चाहिए फाइव इंटू टेन की power seventeen photons. I hope you are correct.
तो आपने ओवरऑल देखा कि इस थ्योरी के अंदर डॉक्टर मैक्स प्लैंक ने क्या बोला कि एनर्जी कॉन्टिन्यूसली ट्रांसफ़र नहीं होती, ये कुछ पैकेट्स के फॉर्म में ट्रांसफ़र होती है। The packets can be four five up to lakhs crore. इस पैकेट को बोला जाता है क्वांटा, और लाइट की प्रेजेंस में लाइट को, लाइट के केस में उसको फोटोन बोलते हैं। इस एनर्जी की जो वैल्यू होती है वो उस वेव की फ्रिक्वेंसी पे, फोटोन की फ्रिक्वेंसी पे डिपेंड करता है। अगर इस प्रोपोर्शनलिटी का साइन हम हटाते हैं तो यहाँ पे h आ जाता है। इसमें अगर हम c बाय लैम्डा को पुट करते हैं तो it is equal to h c by lambda. N photons का energy level n h c by lambda होता है। इस वैल्यू को सिंप्लीफाई करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम जूल्स का यूज़ करते हैं एनर्जी में तो ऐसे केस में ये इक्वेशन नंबर टू का यूज़ करेंगे। अगर हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट का यूज़ करते हैं तो इक्वेशन नंबर थ्री का यूज़ करेंगे। फिर हमने कुछ क्वेश्चंस किए जिससे हमने समझा कैसे इसको अप्लाई करना है। Okay guys, thanks for watching, please share and subscribe.